किया गया। तो मैं शुरुआत में मैं कहना चाहूँगा एक जो इमेज या तस्वीर जो हमारे संरक्षण की या सुरक्षा की है उसको मैं दिखाना चाहता हूँ।
सर, शिव जी की फोटो नहीं दिखा सकते सर?
एक मिनट माननीय सदस्य,
सर शिव जी की फोटो मना है सर?
एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट, नो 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 नो, एक मिनट एक मिनट प्लीज।
सर मना है तो रख देता हूं सर।
आपने सवाल उठाया, आपके माननीय सदस्यगण तीन सौ तिरेपन का नियम बता रहे थे, तीन सौ बावन का नियम बता रहे, no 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 no, please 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 no. आपने कहा इस नियम प्रक्रिया से सदन चलना चाहिए। नियम प्रक्रिया में कोई भी प्ले कार्ड, कोई भी चिन्ह को सदन में नहीं दिखाया जा सकता। आपने कहा नियम से, ऐसा नहीं है जी।
माइक दीजिए सर।
आप
सर, क्या इस हाउस में शिव जी की फोटो दिखाना मना है?
माननीय सदस्य, माननीय सदस्य, कोई भी चित्र को दिखाने के का नियम नहीं है।
आप बस ये बता दीजिए सर, मना है या नहीं? तो शिव जी का चित्र इस साधन इस हाउस में दिखाना मना है? यहां पे दूसरी चीजों के चित्र दिखाए जा सकते हैं मगर शिव जी का चित्र नहीं दिखा जा, सक, जा, जाया जा सकता। अगर मैं कह रहा हूं कि हमें इनसे प्रोटेक्शन मिली और मैं समझाना चाह रहा हूं कैसे प्रोटेक्शन मिली, आप मुझे चित्र नहीं दिखाने दे रहे हो। इसके बाद मेरे पास और चित्र हैं, मैं सब दिखाना चाहता था। स्पीकर सर, ये चित्र पूरे हिंदुस्तान के दिल में है, पूरा हिंदुस्तान इस चित्र को जानता है, समझता है। Everybody knows this.
सभी इसको जानते हैं, इस तस्वीर को सब जानते हैं। अध्यक्ष महोदय, मैं इस तस्वीर को क्यों लेकर आया? क्योंकि कुछ विचार हैं इस तस्वीर में जिसकी हम रक्षा करना चाहते हैं और जो विपक्ष है उसकी रक्षा करना चाहता है। पहला जो विचार इस तस्वीर में जो है जिसकी हम रक्षा करना चाहते हैं वो विचार है हमारे जो डर है उसका सामना करने के लिए कि हम कभी भी ना डरें। ये जो विचार है इस तस्वीर में है जिसकी अनुमति आप प्रदान मुझे नहीं कर रहे हैं। एक इसमें सांप है जो गर्दन के पास शिव जी के है। इसका विचार ये है कि कभी भी आप किसी भी चीज़ से ना डरें जिसका सामना आप करते हैं। वस्तुतः शिव जी जो मृत्यु है उसको भी एक इंच अपने गर्दन के पास रखते हैं और वो आत्मा है जिसके हम विपक्ष के रूप में हम जिसका सामना कर रहे हैं और जिसको हम प्रस्तुत करना चाहते हैं। इस विचार से जो हम जो हम सामना कर रहे हैं, हम आज विपक्ष में हैं और मैं मुझे गर्व है कि मैं विपक्ष में हूं,
Because for us,
क्योंकि हमारे लिए
More than power.
शक्ति से भी अधिक कोई बड़ी चीज़ है, सत्ता से बड़ी कोई चीज़ है। ये हमारे लिए सत्य है। आपके लिए सिर्फ सत्ता है, सिर्फ आप सत्ता में रहना चाहते हैं।
For us, there is truth.
हमारे लिए सच है जिसके साथ हम रहना चाहते हैं, और ये सच का प्रतीक है।
And, and this Shivji
और जब हम शिव जी जब सांप को अपने गर्दन में रखते हैं तो वो कहना चाहते हैं कि मैं सच्चाई को सामना करूंगा और मैं सच्चाई से कभी नहीं पलटूंगा, और यही सत्य हम प्रस्तुत करना चाहते हैं। उसके बाद एक नया विचार उभर कर आता है, और निश्चित रूप से मैं शिव जी की तस्वीर नहीं दिखा सकता जैसे कि आपने कहा, लेकिन आप सब जानते हैं कि बाएं कंधे के पीछे शिव जी के एक त्रिशूल है।
a new idea. And of course, I cannot show is the Trishul. Now, I would like you to understand
अब मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि एक कारण है कि त्रिशूल एक जो हथियार है वो बाएं कंधे के पीछे रखा गया है।
that there is a reason that the Trishul, a weapon, placed behind.
त्रिशूल जो है वो सिर्फ एक हिंसा का प्रतीक नहीं है, बल्कि ये
That is why it is placed in a place where Shiva
अहिंसा का प्रतीक है, क्योंकि शिव जी के दाहिने हाथ में नहीं है।
of violence.
यदि हिंसा का प्रतीक होता तो दाहिने हाथ में होता। क्योंकि ये अहिंसा का प्रतीक है इसलिए उनके बाएं कंधे के पीछे से रखा गया है। हमने जब बीजेपी से लड़ाई की तो हम हिंसक नहीं थे। हमने जब सत्य की रक्षा की उसके लिए
An ounce of violence in us.
एक एक औंस का भी हमने हिंसा नहीं की।
There is a third idea, very powerful idea,
और अब तीसरा विचार है, और बहुत शक्तिशाली विचार जो है, जो सत्य के और साहस के दौर से और अहिंसा के उससे निकला है, और वो विचार जो है वह निश्चित रूप से आप उसकी उससे नफरत करते हैं, लेकिन वो अभय मुद्रा का प्रतीक है
of truth, courage, Of course, it is a which
जो कि जो आप देख सकते हैं
is also in this image.
वो इस तस्वीर में है।
And Jai Mahadev.
जय महादेव।
And, and what that Rajnath Singh ji
और Rajnath Singh ji बड़े आश्चर्य।
is also in this image. And Jai Mahadev. And, and what that Rajnath Singh ji is looking very surprised. And what that, what that Abhay Mudra shows, it is a, it is the next step of the evolution of the idea of facing the truth, fearlessness, and ahimsa. Satya and ahimsa, as Mahatma Gandhi ji used to say. And the Abhay Mudra is the idea that it is not good enough to just keep this internal. It is not good enough to not be scared. It is not good enough to use non-violence, it is also important that you make others not scared, that you help others become fearless, that you help others become non-violent. So in a sense, the Abhay Mudra is a projection from Shivji to the rest of the world about these two ideas. Of course, these two ideas were used by us, all of us, when we fought the British. And they were put forth by Mahatma Gandhi. The Prime Minister, of course, who has a direct connection with God, has a, has a direct, speaks directly to God. Yes, the Paramatma speaks to Modi ji's Atma directly. Unlike, unlike with all humans, we are all biological. We are born, we die, but the Prime Minister is a non-biological being. And the Prime Minister says Gandhi is dead. And Gandhi was revived by a movie. I mean, can you, can you understand the ignorance that Gandhi is dead and a movie revived the father of the nation? No, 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 Gandhi is not dead. Gandhi is alive. Now, another very interesting thing I noticed. It, Hanji.
It is not none of your business. It is not none of your business.
And there's another thing I noticed, that it is not just one religion that talks about courage. In fact, all our religions talk about courage. So, here is the religion of Islam.
आप सदन के प्रतिपक्ष के नेता, हम आपसे ये अपेक्षा करते हैं,
ठीक है, मैं दिखाऊंगा नहीं सर, कैसे करूं? मैं समझाना चाहता हूं, वो समझा नहीं पा रहा हूं मैं।
आपसे आप सब समझदार हैं, यहाँ पर सब चुनकर आते हैं, जनता ने सबको चुनकर भेजा है, जनता ने सबको चुनकर भेजा, आप एड्रेस करें, जनता ने सबको चुनकर भेजा है।
सर बात नहीं बन रही, मजा नहीं आ रहा है। अब congress पार्टी ने शिवजी की फोटो दिखा दी है, गुस्सा हो गए।